छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव में बीजेपी को मिले स्पष्ट बहुमत और कांग्रेस की हार के बाद भूपेश बघेल ने सीएम पद से इस्तीफा दे दिया है। बता दें कि कल देर शाम भूपेश बघेल इस्तीफा देने के लिए राजभवन पहुँचे थे। इस दौरान उन्होंने कहा कि मैंने अपना इस्तीफा राज्यपाल महोदय को सौंप दिया है। पाँच साल पहले जनादेश हमें मिला था और बहुत ईमानदारी से हमने सेवा की और अभी जो जनादेश मिला है उसका हम सम्मान करते हैं। उन्होंने कहा, हम लोग क्योंकि विपक्ष में हैं तो अब सकारात्मक विपक्ष की भूमिका हम निभाएँगे। छत्तीसगढ़िया को लेकर उन्होंने कहा कि वह तो समीक्षा करने पर पता चलेगा, लेकिन अभी जनादेश भाजपा को मिला है और मैं उनको बधाई देता हूं।
राज्यपाल महोदय की शाम से व्यस्तताएँ थी, उप उपराष्ट्रपति आए थे और कुछ पारिवारिक कार्यक्रम था, इस कारण से मुझे अभी समय मिला और मैंने अपना इस्तीफा माननीय राज्यपाल महोदय को सौंपा है। पाँच साल पहले जनादेश हम लोगों को मिला था और छत्तीसगढ़ महतारी की सेवा हम लोगों ने की जितना बन सका, और अभी जो जनादेश मिला है उसका हम सम्मान करते हैं और हम लोग चूँकि अब विपक्ष में हैं तो सकारात्मक विपक्ष की भूमिका हमारी है।